दोस्तों एक वीवो का चार्जर है दो एम्पियर का, पाँच वोल्ट दो एम्पियर का, एक ओरिजिनल चार्जर है दोस्तों। इसको रिपेयर करना कोई नहीं सिखाता। सब लोग जो रिपेयर करना सिखाते हैं चार्जर वो या तो चाइना वाले होते हैं या डुप्लीकेट वाले होते हैं, उन्हीं को लोग रिपेयर करते हैं। आज हम इसको रिपेयर करेंगे। और इसमें दिक्कत क्या हुई थी कि ऊपर से गिर गया था तो ये, ये चार्जिंग आउटपुट नहीं कर रहा था। वोल्टेज तो ये आउट इनपुट करता कर रहा था पर ये आउटपुट कुछ नहीं कर रहा था। इसमें शॉर्टिंग भी नहीं है दोस्तों, शॉर्टिंग भी इसमें मैंने चेक करके देख ली। और इसको जो है खोलना है आपको, और इसको खोलने के लिए थोड़ा सा आपको यहाँ पे हीट करना है और जो है स्क्रू ड्राइवर की मदद से आप इसको ऐसे उखाड़ सकते हैं। वैसे इसको उखाड़ना बहुत मुश्किल होता है, यदि आपने कभी ओरिजिनल चार्जर खोला होगा तो आपको पता होगा। चलिए अब हम इसकी जो है पी सी बी को बाहर निकाल लेते हैं। तो दोस्तों इसकी पी सी बी मैंने निकाल ली है और इसको आप देखेंगे, इसको ध्यान से देखेंगे तो सबसे पहले तो हमें देख के पता करना है कि इसमें क्या फॉल्ट है। यदि आपको कुछ ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ फॉल्ट हो गया है या कैपेसिटर या इसकी कॉइल वॉइल वगैरह या फ्यूज, तो आप उसको जो है रिपेयर कर सकते हैं डायरेक्ट। यदि आपको ऐसा लग रहा है कि इसमें कुछ भी फॉल्ट नहीं हुआ है तो फिर इसका फॉल्ट कैसे पता करेंगे। यहाँ पे हमें सभी चार्जर की तरह पे एक एन टी सी मिल जाती है, एक फ्यूज ही होता है दोस्तों। इसके साइड में ये भी एक फ्यूज है, ये जो कैपेसिटर टाइप का बना हुआ है ये भी एक फ्यूज है। यहाँ पे अब हम इसको इससे चेक करेंगे मल्टीमीटर से। ये मल्टीमीटर है तो मल्टीमीटर को हम कंटिन्यूटी मोड पर रख लेंगे, बजर मोड पर। और यहाँ पे आप देखेंगे कि सबसे पहले हम एन टी सी को चेक करेंगे। तो यहाँ पे हमें जो है बीप आनी चाहिए, तो यहाँ पे बीप मिल रही है। इसके बाद ही हमारा जो फ्यूज है इसमें भी बीप आनी चाहिए, यहाँ भी बीप मिल रही है हमें। और ये फिर एक ब्रिज रेक्टिफायर बना हुआ है यहाँ पे, इस ब्रिज रेक्टिफायर को भी हम लोग चेक करेंगे। तो ब्रिज रेक्टिफायर कैसे चेक करते हैं, थोड़ा सा जूम करके दिखा दूँ। ब्रिज रेक्टिफायर को दोस्तों ये एक डायोड है, इस डायोड को चेक करने के लिए एक साइड से हमें ये रीडिंग बताएगा और एक साइड से रीडिंग कुछ नहीं बताएगा। यहाँ से रीडिंग दिखाएगा ये ये तीन सौ अठहत्तर।
और ऐसे ही हम इसी को चेक करेंगे दूसरे वाले को, यहाँ भी मिल रही है और यहाँ कोई रीडिंग नहीं मिलेगी, ये यहाँ पे रीडिंग नहीं मिल रही है। तो ऐसे आप रेक्टिफायर को चेक करेंगे, ये बिल्कुल सही है। इसके बाद ये कैपेसिटर लगे हुए हैं इसमें, ये चारों कैपेसिटर दोस्तों इसके पैरेलल पे कनेक्ट है, जिससे कि हमारा करंट अच्छे से फिल्टर हो सके, इसके लिए ये कैपेसिटर लगाए हुए। और जो है इसका एम्पियर पावर थोड़ा सा बढ़े, इसके लिए कैपेसिटर लगाए जाते हैं। तो यहाँ पे अभी हमें बीप नहीं आनी चाहिए कैपेसिटर पे, कैपेसिटर सही है दोस्तों इसके बिल्कुल, आप इनको देख सकते हैं, चार कैपेसिटर लगे हैं इसमें। और यहाँ पे हमें इंडक्टर कॉइल मिल जाएगी एक जी, ये इंडक्टर कॉइल है। चलिए हम इंडक्टर कॉइल को चेक करते हैं। इंडक्टर कॉइल को चेक करने के लिए इसमें जो है बीप आनी चाहिए। हाँ, ये बिल्कुल सही है इंडक्टर कॉइल इसकी। और <clears throat> यहाँ से दोस्तों फिर ये रेजिस्टेंस मिलेंगे आपको, बारीक बारीक कैपेसिटर मिलेंगे। इसको एस एम डी कैपेसिटर बोलते हैं, एस एम डी डायोड भी बोलते हैं। इनको भी आपको चेक करना पड़ेगा। यहाँ से लाइन आप देख सकते हैं, ये जो दो लगे हैं रेजिस्टेंस, ये बिल्कुल सही है, बिल्कुल सही है। तो आप थोड़ा सा आप सेकेंडरी सेक्शन में चलते हैं इसके। यहाँ पे ये इसका सेकेंडरी सेक्शन है और ये है इसका प्राइमरी सेक्शन। प्राइमरी सेक्शन में दोस्तों सबसे ज़्यादा यहाँ से फॉल्ट आता है, जिसको मैं चेक करवा ही चुका हूँ। अब चलते हैं हम सेकेंडरी सेक्शन पे। तो सेकेंडरी सेक्शन ये है इसका। यहाँ पे आपको जो एक कैपेसिटर मिल जाएगा, ये ये टेन वोल्ट का रहेगा दोस्तों, सिक्स पॉइंट एट वोल्ट का है, किसी किसी में टेन वोल्ट का मिलेगा। और यहाँ से आप थोड़ा सा इसको ध्यान से समझेंगे, इसका आप ध्यान से बिल्कुल देखें तो इसका ये जो प्रिंट यहाँ पे पटा हुआ है, ये ये प्रिंट इसका पटा हुआ है, इसमें यही दिक्कत है। और शायद तो चलिए सबसे पहले मैं प्रिंट को यहाँ पे जोड़ लेता हूँ, इसके बाद हम चेक करेंगे। तो यहाँ पे इस प्रिंट को भी मैंने सोल्ड कर दिया है। तो चलिए अब हम इसे चेक करके देखेंगे। तो चेक करने के लिए मैं एक एल ई डी बल्ब का यूज़ कर रहा हूँ, जो कि मैंने घर पे ही बनाया था। ये U S B L E D lamp, इसको आप बना सकते हैं बिल्कुल दस रुपये के खर्चे से। और यहाँ पे हम इसको लगाएंगे, तो अब हम देखेंगे दोस्तों, यहाँ पे इसके दोनों पॉइंट पे सीरियस से हमें चेक करना है। तो ये मेरे पास सीरियस पॉइंट हैं दोनों, आपको रोशनी दिख रही होगी बल्ब की। और ये हमारा एल ई डी भी ग्लो करने लगा है, मतलब ये हमारा चार्जर चालू हो गया है। ऐसे दोस्तों आप अपने चार्जर को चालू कर सकते हैं। और दोस्तों ऐसी वीडियो देखने के लिए और charger L E D bulb repair करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें।